Aaj ham banayege aate aur gud ki bahut hi tasty barfi. इस barfi को है जो अलग अलग नामों से जाना जाता है, इसको कुछ जगह पे है जो gud papdi बोला जाता है, कुछ जगह पे इसको sukhdi बोला जाता है। इस barfi को बनाने के लिए हमने सबसे पहले है जो गैस पे मैंने कढ़ाई रख ली है और गैस का फ्लेम कर दिया हमने ऑन। और ये हमने एक कटोरी पहले सेट कर लेनी है, कोई भी एक कटोरी या कप। तो आधा कटोरी मैंने इसके लिए लिया है देसी घी, मेल्टेड घी है ये। आपने इस चीज़ का ध्यान रखना, पहले घी को मेल्ट कर लीजिएगा, फिर उससे क्या होता है प्रॉपर नाप आ जाता है उसका ना, मेज़रमेंट प्रॉपर हो जाती है। अब हम सेम कटोरी से एक कटोरी लेंगे गेहूं का आटा। पहले आपने घी को थोड़ा गर्म होने देना, उसके बाद हम इसमें गेहूं का आटा डालेंगे। तो ये वही आटा जो नॉर्मली हम चपातियाँ बनाने के लिए यूज़ करते हैं, थोड़ा मोटे वाला आटा है ये। और इसको हमने छलनी से पहले अच्छी तरह से छान लेना है। तो अभी हमने गैस का फ्लेम है जो बिल्कुल कम रखना है। कम फ्लेम पे आपने इसको लगातार चलाते हुए भून लेना है। तो ये मैंने थोड़ा सा घी है इसमें से जो दो चम्मच के करीब घी हमने बचा ली है। अगर लगेगा तो हम बाद में इसमें घी ऐड करेंगे। होता क्या है, जब हम शुरू में जैसे आटे में हमने घी डाला ना, तो अभी आटा काफ़ी सूखा लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे आप इसको भूनते जाओगे, रोस्ट करते जाओगे, वैसे वैसे ये घी छोड़ना शुरू कर देगा। तो अभी हम इसको ऐसे ही है जो गैस के कम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। अभी देखिए चार पाँच मिनट के करीब हो चुके हैं और इसका टेक्सचर है जो वो चेंज होना शुरू हो गया। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना कि आटे को हमने गैस के कम फ्लेम पे ही भूनना है, गैस का फ्लेम बिल्कुल ज़्यादा नहीं करना, नहीं तो आटा एकदम से जल जाएगा और ये अच्छी तरह से जो रोस्ट नहीं होगा। तो अभी हमने जो दो चम्मच घी बचा कर रखा था उसमें मैंने एक चम्मच घी इसमें है जो और ऐड कर दिया। तो अभी ये देखिए मुझे दस मिनट के करीब हो चुके हैं, आटे का टेक्सचर बिल्कुल ही चेंज हो गया और इसका कलर भी चेंज होना शुरू हो गया। आटा हमारा जो वो रोस्ट हो रहा है। तो आटे को भूनने में ना आराम से पंद्रह मिनट के करीब लग जाते हैं। तो ये देखिए अभी आटे ने बिल्कुल है जो घी छोड़ दी है और इसका टेक्सचर देखिए पूरी तरह से चेंज हो गया है। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है आटे को भूनने में, लेकिन आटा अच्छी तरह से जो रोस्ट होना चाहिए। तो अभी देखिए आपको कैमरे में पता चल रहा होगा, ये देखिए इसने घी बिल्कुल है जो रिलीज़ कर दिया है। तो अभी हम गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद। इसके बाद हमने गैस ऑन नहीं करनी। तो ये मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया और क्योंकि कढ़ाई अभी काफ़ी गर्म है तो हम एक दो मिनट के लिए इसको और ऐसे ही चलाते रहेंगे। नहीं तो क्या होगा, अगर आपने इसको कढ़ाई में ऐसे छोड़ दिया तो आटा एकदम से नीचे से जल जाएगा। कढ़ाई काफ़ी गर्म होती है, उसी की वजह से जो ऐसा हो सकता है। तो ये हमने सेम कटोरी से आधी कटोरी लिया गुड़। गुड़ को आपने पहले अच्छी तरह से या तो कद्दूकस कर लेना या क्रश कर लेना है, उसमें जो गुड़ के पीसीस से नहीं होनी चाहिए, तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है। इसके बाद क्योंकि आटा हमारा गर्म है तो हम इसमें गुड़ को है जो तब तक अच्छी तरह से मिलाएंगे जब तक वो मेल्ट नहीं हो जाता। गैस का फ्लेम है जो बंद है, अब हमने गैस ऑन नहीं करनी। और आटा गर्म है तो इसमें जो गुड़ है वो ईजिली मेल्ट हो जाएगा।
तो आपने इसको ऐसी है जो लगातार चलाते रहना है जब तक गुड़ उसमें अच्छी तरह से मेल्ट ना हो जाए। तो ये देखिए आटे में है जो गुड़ अच्छी तरह से मिल चुका है। तो मैंने ये एक है जो प्लेट ले ली है, इसको हमने जो घी बचा कर रखा था थोड़ा सा घी इसमें लगाकर प्लेट को अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे। तो ये मैंने सारी प्लेट में जो अच्छी तरह से घी लगा दी है। इसके बाद जो हमारा barfi वाला मिक्सचर है वो हम इस प्लेट में डाल देंगे और इसको आपने है जो अच्छी तरह से सेट कर देना। तो अभी हम इसको ऐसे अच्छी तरह से प्लेट में सेट कर देंगे। ऊपर से आपने ऐसे अच्छी तरह से इसको एक बार दबा देना। अभी हम एक कटोरी ले लेते हैं, कटोरी से इस तरह से इसको सेट कर देंगे। तो मैं इसके ऊपर पहले थोड़ी सी खसखस पॉपी सीड्स हैं जो वो लगा रही हूँ और थोड़े से मैंने लिए हैं बारीक कटे हुए बादाम, वो हम इसके ऊपर लगा देंगे। इसके बाद हम कटोरी की हेल्प से इसको ऐसे दबाकर अच्छी तरह से सेट कर देंगे, जिससे ड्राई फ्रूट है वो barfi में अच्छी तरह से सेट हो जाएंगे। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छी तरह से सेट कर दिया है। इसके बाद हम इसको सिर्फ दो तीन मिनट के लिए ऐसे रखेंगे। तो ये दो तीन मिनट के करीब हो गया। फिर हम इसमें जो barfi के निशान लगा देंगे। जैसे आपने पीसेस कट करने हैं ना, छोटे या बड़े, बस वैसे ही आप इसमें आराम से निशान लगा दीजिए। इससे क्या होगा, बाद में जब barfi थोड़ी सेट हो जाएगी तो हमें इसके पीसेस निकालना आसान रहेगा। अगर आपने इसको ज़्यादा देर के लिए छोड़ दिया तो जो इसके barfi के पीसेस हैं वो आपसे अच्छी तरह से जो इसमें सेट नहीं होंगे। तो अभी हमने ये देखिए इस तरह से इसमें जो निशान लगा देने हैं। इसके बाद हम इसको पंद्रह बीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो ये देखिए अभी बीस मिनट के करीब हो गए हैं और ये barfi के पीस मैं आपको एक निकाल कर दिखा देती हूँ। ये देखिए, हाँ, पीस काटते वक्त ना आपने इस चीज़ का ध्यान रखना, बहुत ही सॉफ्ट ये barfi बनती है, तो पीसेस बिल्कुल ध्यान से कट कीजिएगा। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी हमारी ये जो गुड़ पापड़ी है बनकर तैयार हुई है। तो ये मैंने सारे पीसेस निकाल लिए, एक मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट बनती है।
फ्रेंड्स, Aaj ham banayege aate aur nariyal ke laddu. इसे बनाने के लिए आपने सबसे पहले जो मेज़रमेंट के लिए कोई भी एक कप या कटोरी सेट करना है, सारा नाप हम उसी से लेंगे। तो ये हमने सबसे पहले एक कटोरी ले लेना गेहूं का आटा। नॉर्मली जो चपातियाँ बनाने के लिए हम आटा यूज़ करते हैं वही वाला आटा, और इसको हमने पहले छलनी से अच्छी तरह से छान लेना है। उसके बाद हम इसको चार से पाँच मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करेंगे गैस के लो फ्लेम पे। गैस का फ्लेम हमने बिल्कुल लो रखना और इसको ऐसे ही लगातार चलाते रहना। अभी हम इसमें घी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, बस इसको ऐसे ही है जो लगातार चलाते हुए भून लेंगे। और जैसे जैसे हम इसको चलाते जाएंगे, दो मिनट के लिए मैंने इसको रोस्ट कर लिया। इसके बाद हम इसमें दो चम्मच ऐड करेंगे रवा यानी सूजी। सूजी है जो इसको बहुत ही दानेदार टेस्ट देगी, तो इसको भी हम साथ में है जो एक दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेते हैं। तो टोटल हमने है जो इसको पाँच मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेना है।
और आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम हमने लो रखना है। तो अभी पाँच मिनट के करीब हो चुके हैं। अब हमने आधा कटोरी लिया है मेल्टेड देसी घी। घी को आपने पहले गर्म कर लेना, गर्म करके उसका नाप लेना है। तो आधी कटोरी हमने इसके लिए जो देसी घी घी ले लिया जिसको मैंने पहले से गर्म किया हुआ है। और अभी हम इसको अच्छी तरह से आटे में मिक्स कर देंगे। बचा हुआ घी भी हम इसमें डाल देते हैं। तो जितने हमने ये laddu बनाने हैं ना, इसके लिए आधी कटोरी घी है जो आराम से लग जाता है। तो अभी हम इसको ऐसे ही है जो लगातार चलाते रहेंगे और इस पूरे प्रोसेस में हम गैस का फ्लेम है लो रखेंगे। अगर आपने गैस का फ्लेम तेज़ कर दिया ना तो आटा एकदम से भुन जाएगा, बाहर से ये रोस्ट हो जाएगा, लेकिन जो इसका टेस्ट आएगा ना वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा मिठाई का। तो आपने laddu बनाते टाइम इस चीज़ का ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम लो रखना है। तो अभी देखिए जैसे जैसे हम इसको भूनते जाएंगे ना, इसका टेक्सचर चेंज होता जाएगा। आप देखिए इसने थोड़ा थोड़ा घी है जो छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। और अभी देखिए आटा जो अच्छी तरह से रोस्ट हो रहा है और इसने जो घी बिल्कुल छोड़ दिया, आपको पता चल रहा होगा। ये देखिए लिक्विड ही सा हो गया ना, ये काफ़ी इसने घी है जो रिलीज़ कर दिया है। और जैसे जैसे हम इसको भूनते जा रहे हैं इसका टेक्सचर भी चेंज होता जा रहा है। ये देखिए हल्का फ्लफ़ी सा हो गया ना, इसमें बबल से दिख रहे हैं। तो ऐसे ही हमने आटे को अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना और आटे को भूनने में जो आपको आराम से जो पंद्रह मिनट के करीब लग जाएंगे। अब हम इसमें एक चम्मच ऐड कर रहे हैं मगज, जो मेलन सीड्स आते हैं, और आठ दस मैंने डाले हैं बारीक कटे हुए बादाम। ड्राई फ्रूट्स आप इसमें जो भी चाहें ऐड कर सकते हैं। तो अभी हम इसको भी साथ में है जो एक मिनट के लिए ऐसे रोस्ट कर लेते हैं। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स अलग से घी में रोस्ट करके भी इसमें डाल सकते हैं। तो अभी ये देखिए आटा हमारा अच्छी तरह से जो रोस्ट हो चुका है। और अब इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे सेम कटोरी से आधी कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा। बहुत ही ईजिली आपको मार्केट में मिल जाएगा। ये जो नारियल का बुरादा हम इसमें ऐड करें ना, लड्डुओं को बहुत ही अच्छा टेक्सचर देगा, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट laddu हैं ये बनकर तैयार होंगे। तो नारियल का बुरादा डालने के बाद हमने इसको ज़्यादा देर के लिए नहीं भूनना, बस एक से दो मिनट के लिए इसको साथ में रोस्ट करेंगे। तो टोटल हमें आटा भूनने में है जो जैसे हमने पाँच मिनट इसको पहले ड्राई रोस्ट किया था तो दस मिनट और लग गए, पंद्रह मिनट के करीब इसको टोटल लग चुके हैं। तो अभी ये देखिए हमने नारियल का बुरादा भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। और इसके बाद हम गैस का फ्लेम है बंद कर देते हैं और कढ़ाई क्योंकि काफ़ी गर्म है तो हम ऐसे ही इसको एक मिनट के लिए चलाते रहेंगे। इसके बाद हम इसको एक अलग बर्तन में जो ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो आपने इसको कढ़ाई में ऐसे छोड़ नहीं देना क्योंकि कढ़ाई काफ़ी गर्म होती है तो ये जलने का डर रहता है इसका। तो आपने इसको एक दूसरे बर्तन में बाद में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो अभी हमने देखिए इसको एक दूसरे बर्तन में निकाल लिया और इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही हम इसमें चीनी ऐड करेंगे।
तो अभी ये देखिए मिक्सचर है हमारा जो हल्का सा गर्म रह गया, ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसमें मिलाएंगे तीन चौथाई कटोरी मैंने इसके लिए ली है देसी खांड, जो बूरा आता है, तगार बोला जाता है जिसको, laddu बनाने के लिए स्पेशली आती है और इससे बहुत ही दानेदार laddu बनकर तैयार होते हैं। तो मैंने ये जो एक कटोरी से थोड़ा कम ली है, आप मीठा जैसे भी चाहें इसमें कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। तगार या बूरा आपके पास नहीं है तो आप इसमें पिसी हुई चीनी भी मिला सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना कि गर्म मिक्सचर में आपने चीनी ऐड नहीं करनी, जब ये हल्का सा गर्म रह जाता है ना, ठंडा हो जाता है, तभी हमने इसमें चीनी मिलानी है। और अभी हमने इसको तगार को इसमें अच्छी तरह से मिला दिया। अब हम इसके laddu बनाएंगे। अगर आप नाप के अनुसार सारा ये बनाओगे तो आपको बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। फिर भी अगर आपको लगता है कि आपके laddu बाइंड नहीं हो रहे, थोड़े सूखे सूखा मिक्स मिक्सचर है, तो आप एक से दो चम्मच इसमें जो घी गर्म करके ऐड कर सकते हैं। और अगर आपको लगे कि मिक्सचर गीला है, थोड़ा लिक्विड ही सा है, तो आप इसमें एक से दो चम्मच है जो नारियल का बुरादा डाल सकते हैं। तो laddu बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होंगे। तो एक laddu हमने बना लिया है, इसी तरह से जो बाकी सारे laddu हैं वो भी हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हमने बाकी सारे laddu ये देखिए बनाकर तैयार कर लिए हैं और इतने मिक्सचर से हमारे जो पंद्रह laddu हैं बनकर तैयार हुए हैं। फिफ्टीन laddu इससे बने हैं। और अभी मैं आपको तोड़कर ना इसका टेक्सचर भी दिखा देती हूँ। बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट बनते हैं, ये देखिए आपको देखकर ही पता चल रहा होगा।
फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है जो थोड़ी सी खास होने वाली है, क्योंकि आज की रेसिपी में जो हम मिठाई बनाने वाले हैं इसमें ना तो हम घी का यूज़ करेंगे, ना ही तेल का और ना ही मलाई का। तो चलिए फिर इस मिठाई को बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए आपने सबसे पहले तो मेज़रमेंट के लिए एक कप या कटोरी सेट करना है, सारा नाप हम उसी से लेंगे। तो हमने सबसे पहले एक कटोरी ले लिया गेहूं का आटा, जो नॉर्मली चपातियाँ बनाने के लिए हम आटा यूज़ करते हैं वही वाला आटा हमने लिया है। तो इसको आपने गैस के लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रोस्ट कर लेना है। चार से पाँच मिनट हम इसको लगातार चलाते हुए रोस्ट करेंगे। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना, गैस का फ्लेम हमने तेज़ नहीं करना, इस पूरे प्रोसेस में हम गैस का फ्लेम है जो लो ही रखेंगे। तो एक्चुअली हुआ क्या कि मैंने आपके साथ कुछ लड्डुओं की रेसिपी शेयर की है, जिसमें हमने बिना घी के उनको बनाया। बेसन के laddu थे, चावल के laddu थे और आटा के लड्डुओं की एक रेसिपी मैंने शेयर की थी, उसमें हमने मलाई का यूज़ किया था। तो उन वीडियोस के नीचे मुझे कुछ कमेंट मिले थे कि आप हमें ये बताइए कि हम मलाई का यूज़ भी अगर ना करें तो घी का यूज़ भी ना करें तो क्या ऐसी कोई मिठाई बना सकते हैं। तो इसीलिए मैंने ये आज की रेसिपी है जो बनाई है। तो अभी देखिए पाँच मिनट के करीब हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे सेम कटोरी से आधा कटोरी सूजी यानी रवा। रवा है जो इस मिठाई को बहुत ही दानेदार बना देगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा, तो आप स्किप मत कीजिएगा।
जो रवा है मैंने बारीक वाला यूज़ किया है, इसमें मोटे वाला रवा नहीं है ये। तो अगर आपके पास मोटे वाली सूजी या रवा है तो आप उसको एक बार मिक्सर ग्राइंडर में थोड़ा सा चला लीजिएगा। तो अभी सूजी डालने के बाद हम इसको जो आटे को है दस मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। हाँ दस से बारह मिनट के करीब लग जाते हैं गैस के लो फ्लेम पे आटे को रोस्ट करने में। और अगर आपने गैस का फ्लेम हाई कर दिया तो आटा एकदम से जल जाएगा और मिठाई बिल्कुल भी टेस्टी नहीं बनेगी। तो इसीलिए मैं आपको बार बार बोल रही हूँ कि गैस का फ्लेम है जो हमने लो रखना है। लो फ्लेम पे हमने इसको ऐसे ही लगातार चलाते रहना है। तो जैसे जैसे आटा अच्छी तरह से रोस्ट होता जाएगा ना, आटा और रवा, एक तो बड़ी प्यारी सी खुशबू आने लग जाएगी इसमें से और इसका थोड़ा सा जो कलर है वो भी चेंज हो जाएगा। तो अभी ये देखिए दस मिनट के करीब मुझे हो चुके हैं और ये देखिए अभी इसका हल्का सा कलर चेंज हो चुका है ना। तो अभी हम इसमें डालेंगे सफ़ेद वाले तिल। हाँ दो चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ और चम्मच देखिए मैंने ये वाला यूज़ किया है, जो स्टील का चम्मच घर में होता है ना ये वाला। तो दो चम्मच हमने इसमें डाल देने हैं सफ़ेद तिल, सेसमी सीड्स। दो चम्मच ही मैं इसमें डाल रही हूँ खसखस यानी पॉपी सीड्स और दो चम्मच ही हमने इसमें लिए हैं खरबूजे के बीज जो मगज आते हैं वो। तो अभी हम इनको भी साथ में ही एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। साथ में हम इनको भून लेंगे। तो ये देखिए हमें इसको जो आटा रवा और हमने ये इसमें खरबूजे के बीज वगैरह डाले हैं, इनको टोटल जो हमें आटे को और सूजी को रोस्ट करने में 12 मिनट के करीब लग जाते हैं। ये हमने जो मगज वगैरह डाले हैं इनको तो हम एक से दो मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। तो टोटल इसमें जो रोस्ट करने में 12 मिनट के करीब लग जाता है। तो अभी ये देखिए हमारा आटा और सूजी अच्छी तरह से भून चुके हैं, अच्छी तरह से रोस्ट हो गए हैं। तो गैस का फ्लेम हम कर देते हैं बंद और इसको ये जो एक बर्तन में निकाल लेते हैं, तब तक ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा। तो अभी देखिए हमने दोबारा फिर से जो कढ़ाई रख ली है गैस पे और गैस का फ्लेम मैंने ऑन कर दिया है। अब हम सेम कटोरी से जिससे हमने आटा लिया था ना, सेम कटोरी से दो कटोरी लेंगे दूध। दूध आप इसमें कोई भी जो भी आपके घर पे आता है वो यूज़ कर सकते हैं, पैकेट का दूध आप इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हम इसको ऐसे लगातार चलाते रहेंगे। आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, इसको ऐसे लगातार चलाते रहना है और इसको हमने तब तक दूध को चलाना है जब तक इसकी क्वांटिटी है जो हाफ नहीं हो जाती, ये आधा नहीं रह जाता। जैसे हमने दो कटोरी दूध डाला तो जब तक ये एक कटोरी के करीब नहीं रह जाता तब तक हम इसको ऐसे ही लगातार चलाते रहेंगे। और ये देखिए अभी दूध काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और इसकी क्वांटिटी पहले से आपको पता चल रहा होगा काफ़ी कम हो चुकी है। तो अभी ये जो है हम इसको चलाएंगे जब तक ये एक कटोरी के करीब रह जाएगा। तो ये देखिए हाँ करीब करीब है जो हाफ दूध इसमें से कम हो चुका है, एक कटोरी के करीब ही ये रह गया है। तो अभी हम गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और इसको भी हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। अब जैसे हमने देखिए एक कटोरी आटा लिया था तो दो कटोरी दूध लेना है। अगर आप दो कटोरी आटा लोगे तो उसके लिए आपने चार कटोरी दूध लेना है और उसको तब तक उबालना है जब तक वो हाफ ना रह जाए। तो अभी हमने गैस का फ्लेम कर दिया बंद और इसको साइड पे थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देते हैं।
तो ये देखिए हमारा आटे वाला मिक्सचर है जो ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें आधी कटोरी डाल रहे हैं बूरा, देसी खांड जो आती है इसके लिए। इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। और ये देखिए ये दूध है, एक कटोरी से भी थोड़ा सा कम ही हो गया ये। ये अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके मिलाएंगे। आपने एकदम से नहीं मिलाना, थोड़ा थोड़ा करके मिलाना और इसको ऐसे हाथों से अच्छी तरह से मिलाते जाना है। और एक चीज़ कोशिश कीजिए करे, करिएगा आप जब भी आप मिठाई बनाते हैं, स्पेशली laddu बनाते हैं या कोई भी ऐसी मिठाई बनाते हैं, उसमें देसी खांड जो बूरा आती है उसका यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छी मिठाई बनती है और हेल्दी भी मानी जाती है। तो अभी हमने थोड़ा थोड़ा करके इसमें ये देखिए सारा दूध है जो डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे ये देखिए आधी कटोरी नारियल का बुरादा यानी डेसिकेटेड कोकोनट। इसके फ्लेवर को बहुत ही बढ़ा देगा, तो स्किप मत कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा, इसको ज़रूर ऐड करो। और ये देखिए हमने इसको अच्छी तरह से मिला दी है। अभी ये देखिए अच्छी तरह से बाइंड हो रही है ये। अब आपने इतने एक साइज़ की इसमें ये देखिए इतने एक साइज़ की आपने छोटी सी बॉल ले लेनी है और इस तरह से इसको पेड़े के शेप दे देनी है। ये देखिए बहुत ही ईजिली ये बन जाती है। ये देखिए तो ये लीजिए हमने सारे पेड़े बनाकर तैयार कर लिए और मैंने इस तरह से बादाम को बीच में से कट करके ना इस तरह से इसको गार्निश कर दिया। अभी तोड़कर दिखाती हूँ मैं आपको एक। और इसका टेक्सचर ना बिल्कुल मावा वाला लगता है, ये देखिए, ये देखिए। और जैसे आप इस मिठाई को एक दिन के लिए पड़ा रहने देंगे, दूसरे दिन ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। और ये टोटल हमारे 16 पेड़े हैं जो इसमें से बनकर तैयार हुए हैं। 16 ये पीसेस तैयार हुए हैं। जितना
फ्रेंड्स Aaj ham banayege आटा और बेसन के laddu. आटे और ये बेसन के laddu हैं जो इनको बनाना बहुत ही आसान है। और तो इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले आधी कटोरी लिया है देसी घी, मेल्टेड घी मैंने लिया है। और अभी हम इस घी को हल्का सा गर्म होने देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक कटोरी गेहूं का आटा, जो आटा हम नॉर्मली चपातियाँ बनाने के लिए यूज़ करते हैं। इस आटे को मैंने पहले छलनी से छान लिया है। इसके बाद सेम कटोरी से हम एक कटोरी लेंगे बेसन। और आपने एक चीज़ का ध्यान रखना, मेज़रमेंट के लिए एक ही कप या कटोरी आपने सेट करना है। जो मैंने पहले देसी घी लिया था ना, वो सेम कटोरी से लिया था, तो आधा कटोरी हमने इसमें देसी घी डाला, इससे ज़्यादा हम घी इसमें नहीं डालेंगे। तो गैस के कम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हम बेसन और आटे को भून लेंगे। आ, अभी देखिए कितना मिक्सचर हमारा सूखा सूखा लग रहा है ना, बिल्कुल ही लग रहा है कि घी कम है। लेकिन जैसे जैसे आप इसको रोस्ट करते जाओगे, भूनते जाओगे, वैसे वैसे ये घी छोड़ना शुरू कर देगा। और आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, इस आटे और बेसन को भूनते टाइम गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखना है। अभी देखिए तीन चार मिनट के करीब हो गए, इसका टेक्सचर बिल्कुल चेंज हो गया ना, अब पहले जितना ये सूखा सूखा नहीं लग रहा। तो ऐसे ही हम इसको जैसे जैसे लगातार भूनते जाएंगे ये घी को छोड़ता जाएगा और मिक्सचर हमारा बहुत ही अच्छा गीला गीला बिल्कुल हो जाएगा।
तो ये देखिए अभी अभी मुझे जो इसको आठ से दस मिनट के करीब हो गए हैं और देखिए इसने बिल्कुल घी रिलीज़ कर दिया है। तो अभी ये हमारा मिक्सचर काफ़ी गीला लग रहा है। तो इससे हमें पता चलता है कि इतना घी जितना हमने इसमें डाला है बिल्कुल सूटेबल है, इतना ही घी इसके लिए हमें काफ़ी है। अभी मैं इसमें एक चुटकी डाल रही हूँ फूड कलर, ये येलो ऑरेंज फूड कलर डाला है, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो बेसन को जब हम गैस के कम फ्लेम पे भूनते हैं ना तो आराम से 10-15 मिनट के करीब लग जाते हैं। और ये मैंने दो चम्मच इसमें डाल दिए मेलन सीड्स, जो खरबूजे के बीज आते हैं, बहुत ही अच्छा लड्डुओं को ये टेस्ट देंगे। इसमें है जो लड्डुओं में इसका बहुत ही अच्छा एक टेस्ट आता है खाते टाइम। तो अभी हम इसको भी एक से दो मिनट के लिए साथ में ही भून लेते हैं। और दो चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ पॉपी सीड्स, जो खसखस आती है वो आप चाहें तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो बेसन को हमें अब तक टोटल भूनते हुए हैं जो आराम से बारह तेरह मिनट के करीब लग गए हैं। इतना टाइम इसमें आराम से लग जाता है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में laddu बना रहे हैं तो उसमें ज़्यादा टाइम लग सकता है। तो अभी ये देखिए बेसन हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है, टेक्सचर इसका पूरी तरह से चेंज हो गया है और बहुत ही प्यारी सी इसमें से खुशबू आने लगी है। ये देखिए पास से दिखाती हूँ, बिल्कुल इसने घी है जो उसको छोड़ दिया है। तो अभी हम गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और गैस का फ्लेम बंद करने के बाद भी ना आपने इसको थोड़ी देर चलाते रहना है, क्योंकि कढ़ाई है जो वो काफ़ी गर्म होती है, अगर आप छोड़ दोगे तो बेसन जल जाएगा। तो ऐसे एक दो मिनट के लिए हमने इसको चलाते रहना है। इसके बाद हम इसको अलग बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये मैंने इसको एक खुले बर्तन में डाल लिया जिससे ये थोड़ा जल्दी ठंडा हो जाए। और इसको हमने अभी इसमें कुछ नहीं मिलाना, इसको थोड़ा ठंडा होने देना है। अभी ना इसका टेक्सचर देखिए कितना घी इसने छोड़ दिया है। अभी ये हल्का ठंडा भी हो चुका है, हाथों से हम इसको टच कर सकते हैं। तो अभी मैं इसमें डाल रही हूँ आठ दस बादाम मैंने लिए थे और आठ से दस ही लिए थे पिस्ता, उनको बारीक कट कर लिया। और ये एक कटोरी मैंने ली है चीनी, देसी खांड बोलते हैं इसको, ये स्पेशली लड्डुओं के लिए आती है। और मैंने एक कटोरी ये ली है, उसमें से थोड़ी सी अभी हम बचा लेंगे। पहले हम इतना मीठा चेक करेंगे, अगर लगेगा तो बाकी की चीनी इसमें डालेंगे। आप मीठा खाना ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप पूरी एक कटोरी भी इसमें चीनी की डाल सकते हैं। अगर तो आपके पास देसी खांड है तो बहुत अच्छा, अगर नहीं है तो आप जो नॉर्मली चीनी हम यूज़ करते हैं उसको आप ग्राइंडर में पीस कर भी इसमें डाल सकते हैं। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखिए, आप जब भी कभी laddu बनाते हैं ना, चाहे बेसन के बनाएं, आटे के बनाएं, सूजी के, जिसमें भी आप चीनी बाद में ऐड करते हैं, कभी भी उसको गर्म मिक्सचर में आपने ऐड नहीं करना। पहले मिक्सचर को थोड़ा ठंडा होने दीजिए, जब लगे कि हम उसको हाथों से आराम से टच कर सकते हैं तब उसमें चीनी मिलाइए। इससे क्या होता है, laddu हैं जो वो बिल्कुल भी लिक्विड ही सी नहीं बनते, laddu बहुत ही अच्छे बन के तैयार होते हैं। तो इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान में रखिए। तो अभी ये देखिए चीनी हमने अच्छी तरह से मिला ली है। अब हम इसके laddu बाइंड करके देखते हैं।
तो laddu आपने जितने भी छोटे या बड़े साइज़ के बनाने हैं आप बना सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही ईजिली laddu बाइंड हो रहे हैं। तो ये लीजिए, मैंने सारे आटे और बेसन के ये laddu हैं जो बनाकर तैयार कर लिए हैं। एक आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट ये laddu बन के तैयार हुए हैं। जल्दी ही हम लोग मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।